और हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग देख रहे हैं mathocomm और mathocomm आप लोगों के लेके आ गया है नया एक लेक्चर। आज के लेक्चर में हम determinants की बात करेंगे। ये भी मैट्रिक्स का एक पार्ट है। मैट्रिक्स के पार्ट में से आपको आठ नंबर के क्वेश्चन मिलते हैं और इसमें से सिक्स मार्क्स का एक क्वेश्चन अभी तक सब्जेक्टिव क्वेश्चन सब्जेक्टिव पेपर में आता ही था। और आने वाले समय में चांस है कि एक क्वेश्चन तो सिक्स मार्क्स का सब्जेक्टिव में आएगा और एक या दो क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में मिलेंगे तो एट मार्क्स के आसपास मिल जाता है। तो टोटल मैट्रिक्स और determinants को कंबाइन हम करें देखें तो पंद्रह या सोलह नंबर की बैठती है। तो उसमें से हम determinants आज देख रहे हैं, determinants के फॉर्मूले देखेंगे और इसके क्वेश्चंस को कैसे सोल्व किया जाता है। ये क्वेश्चन अक्सर बच्चों को काफ़ी टफ लगते हैं, बल्कि ये बहुत ईजी क्वेश्चन है। सर्टन स्टेप्स को हमें फॉलो करना है, उन स्टेप्स को फॉलो करने के बाद आप लोग अपने आप इस क्वेश्चन को सोल्व कर पाएंगे। मेरे पास छः क्वेश्चन है, छः या सात क्वेश्चन है, उन सात क्वेश्चन को आप सोल्व कीजिए। उन्हीं सात क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में सिक्स मार्क्स का दिखाई देगा। तो आज हम उन फॉर्मूले की बात कर लेते हैं जो determinants में अप्लाई होंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं determinants. Determinants में जैसे मैट्रिक्स हमने पढ़ी थी, तो मैट्रिक्स इस तरह से होती है। जब स्क्वायर मैट्रिक्स आ जाती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, जिसमें रो या कॉलम सेम हो तो वो मैट्रिक्स क्या कहलाती है हमारे लिए, determinants उसको कहते हैं। तो एक मैट्रिक्स लिख देता हूँ मैं, उसी पे सारा काम करेंगे हम। A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, three is to three की एक मैट्रिक्स है। जब ये स्क्वायर मैट्रिक्स हो जाती है तो इसको हम determinants बोल सकते हैं। तो determinants के कुछ सर्टन फॉर्मूले हैं जो determinants पे अप्लाई होते हैं, उन फॉर्मूलेस को देख लेते हैं पहले। तो पहला फॉर्मूला है determinant of matrix A is equal to determinants of A transpose. हमने ट्रांसपोज पढ़ा था पिछले लेक्चर में कि जब हम रो और कॉलम को इंटरचेंज कर देते हैं तो वो क्या कहलाता है, मैट्रिक्स ए का ट्रांसपोज कहलाता है। तो अगर मैं मैट्रिक्स ए का determinants फाइंड करूंगा, मतलब मोड ऑफ ए फाइंड करूंगा, और ए की पावर ट्रांसपोज, ट्रांसपोज करने के बाद उसका मोड ऑफ ए फाइंड करूंगा, तो दोनों लगभग सेम आएंगे, लगभग सेम क्या सेम ही आएंगे। तो ये पहला रूल है इसका। सेकंड रूल कहता है कि determinants दे रखा है, जैसे A one, A two, A three, इसमें तीन कॉलम है हमारे पास, C one, C two, C three, और रो है हमारे पास आर वन, आर टू और आर थ्री। तीन कॉलम तीन रो है। तो हम किसी भी रो या किसी कॉलम की बात कर रहे हैं तो हम यदि किन्हीं दो रो या दो कॉलम को इंटरचेंज करते हैं, दो कॉलम, इन दो कॉलम या इन दो कॉलम को एडजेसेंट रो या इन दो रो, इन दो रो को, कोई भी दो रो या कोई भी दो कॉलम आपस में अगर इंटरचेंज होंगे तो बाहर क्या लगाना होगा, हमें माइनस लगाना होगा। देखो इसमें <clears throat> A one A two A three given है। हमने क्या किया, ए, ए वन की जगह ए टू और ए टू की जगह ए वन लेके आ गए, इंटरचेंज कर दिया। दो पास वाले ही इंटरचेंज होगी, ये ध्यान रखना हमें। ए वन ए थ्री के साथ कभी भी इंटरचेंज नहीं होगा, पास वाले इंटरचेंज होगी तो बाहर क्या लगाना है, माइनस आ जाएगा determinants के। अ, समझ में आ गया होगा। थर्ड रूल की बात करता हूँ मैं। कोई भी determinants दे रखा है उसमें कोई भी दो रो, ये दो रो, ये दो रो, ये दो, ये दो रो, ये दो रो, ये दो कॉलम, ये दो कॉलम, कोई भी कॉलम या कोई भी रो अगर सेम होती है तो उसका आंसर हमेशा क्या आता है, जीरो आता है। थर्ड ये कहता है कि determinants ऑफ, थर्ड वाले में आप देखो determinants of A one A one A three, दो रो एक जैसे दे रखे हैं या दो कॉलम कह सकते हो आप एक जैसे हैं, तो उसका आंसर क्या आ जाएगा, डायरेक्ट जीरो आ जाएगा। इसके बाद फोर्थ रो के, फोर्थ रूल क्या कहता है, determinants of A one K A two A three. अब यहाँ क्या दिख रहा है, ये जो सेकंड वाला रो या कॉलम है उसमें कुछ मल्टीप्लिकेशन में कांस्टेंट दिया हुआ है। तो ये हम क्या कर सकते हैं, अगर मुझे मैट्रिक्स में से कुछ कॉमन निकालना पड़ता था या कांस्टेंट, अ, मल्टीप्लाई कराना पड़ता था तो उस केस में क्या करना पड़ता था कि मुझे पूरी मैट्रिक्स के सारे एलिमेंट से मल्टीप्लाई कराना है। और determinants में ऐसा नहीं होता है, सारे एलिमेंट से मल्टीप्लाई कराने की ज़रूरत नहीं होती है, सारे एलिमेंट में से कॉमन लेने की ज़रूरत नहीं होती है। हम determinants में किसी पर्टिकुलर रो या पर्टिकुलर कॉलम में से भी कुछ भी कॉमन ले सकते हैं। तो इस रो या कॉलम में कांस्टेंट मल्टीप्लिकेशन में इसको बाहर कॉमन लिया जा सकता है। फि-, फिफ्थ रूल है, अगर determinants इस तरह दे रखी है A one A two plus alpha A three, इसका मतलब ये है कि जैसे ए वन तो एज इट इज़ है, यहाँ पे सबके साथ क्या जुड़ा हुआ है, अल्फा जुड़ गया, या एक्स जोड़ दो, सबके साथ अल्फा जुड़ा हुआ है, plus alpha plus alpha plus alpha. तो हम डिटर्मिनेंट को ब्रेक करके दो determinants में राइट डाउन कर सकते हैं। पहला determinants होगा A one A two A three, दूसरा determinants होगा A one alpha A three. तो हम क्या करेंगे, पहला वाला तो A one A two A three कर देंगे, दूसरा वाला A C two column two की जगह क्या रख देंगे, अल्फा रख देंगे। तो पांचों रूल वापस रिवाइज करवा देता हूँ। पहला रूल क्या कहलाता है, determinants ऑफ ए और ए के ट्रांसपोज का determinants हमेशा बराबर होगा। दूसरा रूल क्या कहता है कि किन्हीं भी दो रो या दो कॉलम को इंटरचेंज करने पर बाहर क्या लगाना है, माइनस लगाना है। तीसरा रूल क्या कहता है, determinants में अगर दो रो या दो कॉलम सेम है तो इक्वल टू में क्या आएगा, हमेशा जीरो आएगा। चौथा रूल क्या कहता है, चौथा रूल ये कहता है कि अगर determinants में किसी भी रो या कॉलम में कुछ कॉमन लेना है तो लिया जा सकता है, पर पूरी रो में या पूरे कॉलम में कॉमन होना चाहिए। पांचवा रूल ये कहता है कि determinants में अगर ए वन ए टू और ए थ्री गिवन है और ए टू में अल्फा ऐड कर रखा है तो दो determinants में वो ब्रेक हो सकती है। <coughs> अब बात करते हैं जो क्वेश्चंस आते हैं उन क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए क्या क्या ट्रिक्स है, उन ट्रिक्स को अप्लाई करके आप इजी वे में क्वेश्चंस सोल्व करते चले जाएंगे, एक रिदम में क्वेश्चन हो जाएंगे और आपको आइडिया भी नहीं लगेगा क्वेश्चन सोल्व हो गया है। तो ट्रिक्स देख लेते हैं। क्वेश्चन इस तरह आते हैं, एक determinants गिवन है, उसके आगे कुछ प्रूव करने का दे देता है आपको कि ये determinants गिवन है, आप ये प्रूव करके बताइए। तो अब हम बात करते हैं कि उनको कैसे सोल्व करते हैं, तो आइए देखते हैं। सिक्स मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा और मेरे पास total six to seven question है, उसी में से एक क्वेश्चन आएगा, तो आपके लिए बहुत स्कोरिंग हो जाता है। अगर छः या सात क्वेश्चन अपन ढंग से कर लेंगे तो वो आराम से अटैम्प्ट हो जाएंगे। तो देखते हैं स्टेप्स क्या है। पहली स्टेप क्या है, जो भी क्वेश्चन दे रखा है उसके आगे एक प्रूव करने का आंसर दे रखा होगा, ये इंपॉर्टेंट है। प्रूव करने का आंसर गिवन होगा कि एक determinants गिवन है, प्रूव कीजिए x minus y, y minus z, z minus x. तो उसको देखना है, सबसे पहले हमें आंसर चेक करना है कि आंसर में क्या प्रूव करना है। तो प्रूव करने का जो आंसर अगर एक्स माइनस वाई है तो उस केस में क्या करना पड़ेगा, अगर इस तरह का आंसर प्रूव करना है x minus y, y minus z और जेड माइनस एक्स, तो हमें आंसर में क्या दिख रहा है कि माइनस हो रहा है। तो फर्स्ट थ्योरम क्या अप्लाई करनी है, हम देखेंगे determinants को दिखेगा किन्हीं रो या किसी कॉलम को माइनस करने पर कोई दो एलिमेंट इसमें से आ जाएंगे, तो फर्स्ट थ्योरम माइनस वाली अप्लाई करनी है। अगर आंसर में प्लस दिखाई दे रहा है तो फर्स्ट थ्योरम प्लस वाली अप्लाई करनी है। अगर आंसर में प्लस और माइनस कुछ नहीं दिखाई दे रहा, मल्टीप्लिकेशन में दिखाई दे रहा है, तो फर्स्ट थ्योरम मल्टीप्लाई वाली अप्लाई करेंगे। तो इस तरह आप पहले आंसर चेक करोगे, आंसर चेक करने के बाद हम उसके अकॉर्डिंग थ्योरम अप्लाई करेंगे कि प्लस वाली अप्लाई करनी है, माइनस वाली अप्लाई करनी है या मल्टीप्लिकेशन या कॉमन वाली अप्लाई करनी है, तो हो जाएगा। फिर सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे कि थ्योरम अप्लाई करने के बाद हम क्या कोशिश करेंगे कि ऐसी थ्योरम्स लेके आएंगे, कुछ कॉमन लेंगे, किसी को मल्टीप्लाई करेंगे, किसी को डिवाइड करेंगे, या क्वेश्चंस देखेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा कि तीन वन आ जावे, या तो इस तरह तीन वन आ जावे या फिर इस तरह तीन वन आ जावे। किसी भी रो या किसी भी कॉलम में तीन वन लाने की कोशिश करेंगे, ऐसी थ्योरम्स हम अप्लाई करेंगे। जब तीन वन आ जाएंगे तो हम ऐसी थ्योरम्स अप्लाई करेंगे कि ये दो वन क्या हो जावे, ये दो वन, ये दो वन, कोई से भी दो वन जीरो हो जावे। तो जैसे ही दो वन जीरो होंगे तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, वन डबल जीरो। तो अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप में, इस वन से इसको क्या कर देंगे, ओपन कर देंगे determinants को। जैसे ही हम ओपन करेंगे तो हमारा आंसर मिल जाएगा। पहली स्टेप आंसर देखना, आंसर देखने के बाद according to answer theorem apply करना। दूसरी स्टेप तीन वन लाने के लिए थ्योरम अप्लाई करना। तीसरी स्टेप तीन वन में से दो वन को जीरो बनाने के लिए थ्योरम अप्लाई करना। चौथी स्टेप, चौथी स्टेप क्या है, चौथी स्टेप वो जो सिंगल वन बचेगा उस सिंगल वन से हमें क्या करना है, determinants को ओपन कर लेना है। इसके अलावा कुछ फॉर्मूले काम आते हैं हमारे पास जो determinants में काफ़ी उपयोगी है, वो देख लेते हैं।
तो पहला फॉर्मूला है जो हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, आप लोगों को याद होगा, कंफर्म याद होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अगर आपको याद नहीं है तो याद कीजिए, और याद है तो बहुत अच्छी बात है। क्या होता है, A square plus two A B plus B square. इसी का एक भाई है ए माइनस बी का whole square, A square minus two A B plus B square. इसी का एक साथी है A square minus B square, ये क्या हो जाएगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी। इसी में है कि ये थोड़े इंपॉर्टेंट हैं और ये थोड़े नए भी होते हैं, बाकी तीन तो हम जनरली देखते हैं, ये दो फॉर्मूले हैं इनको हम इन जनरल देखते नहीं हैं, बट इनको याद करना ज़रूरी है क्योंकि दो या तीन क्वेश्चन इन फॉर्मूले पे बेस्ड आपको मिलेंगे। तो पहला formula A cube minus B cube का, A minus B A square plus A B plus B square. Next है A cube plus B cube का, A plus B A square minus A B plus B square. ये फॉर्मूले आपको आप लर्न कर लेना, लिख लेना, वीडियो पोस्ट करके। पहले आप तो सारे फॉर्मूले उतार लीजिए, रूल्स उतार लीजिए, फिर स्टेप्स उतार लीजिए, फिर इन फॉर्मूलों को लिख लीजिए। इनके लिखने के बाद नेक्स्ट लेक्चर जो आएगा, नेक्स्ट लेक्चर में हम क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे। और आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप लोग चैनल को लाइक कर रहे हैं। मैं चाहता हूं कि मैक्सिमम स्टूडेंट्स को आप शेयर करें। राजस्थान और इंडिया के जितने भी पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक इकलौता एक चैनल है जो प्योरली डेडिकेटेड है पॉलिटेक्निक और डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए। तो आप उनके साथ शेयर करें और उन्हें बताएं कि किस तरह मैथ्स को पढ़ा जाता है और किस तरह आसानी से अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। मैथ्स इजी है, बहुत इजी है, केवल फॉर्मूले याद होने चाहिए और स्टेप्स में मिस्टेक्स नहीं करनी है। तो आप लोगों का धन्यवाद। आप लोग इसी तरह मेरे चैनल पर आइए और वीडियोस को देखते रहिए। आगे हम बात करेंगे determinants के क्वेश्चन की। Thanks, thanks to you.